अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम देखने जा रहे हैं Pre-Reading Strategies के आर्टिकल को कि उसमें टीचर्स ने क्या किया और उनका नेक्स्ट स्टेप क्या था। तो आर्टिकल जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो तो आपको पहले ही पता है कि वो हाउल का है, स्टैंडलैंड का है और स्क्वाट्स का है। 2020 में ये आर्टिकल लिखा गया था। नाम आर्टिकल का है जी what happens before book reading start, कि बहुत जो ट्रेंड और अच्छे टीचर्स हैं वो बुक रीडिंग स्टार्ट करने से पहले क्या करते हैं कि बच्चे बिल्कुल अटेंटिव हो जाते हैं, फोकस्ड हो जाते हैं और वो बुक रीडिंग के लिए तैयार हो जाते हैं। इसका क्या मतलब है, किस चीज़ पे अटेंटिव हो जाते हैं, किस चीज़ के लिए तैयार हो जाते हैं और बुक रीडिंग के लिए प्रिपरेशन का मतलब क्या है, उनकी अंडरस्टैंडिंग का मतलब क्या है। तो सबसे पहले हम पैराटेक्स्ट तो पढ़ ही चुके हैं कि वो क्या है, कि हम किताब शुरू करने से पहले किताब के जो आउटर एस्पेक्ट्स हैं जो टेक्स्ट से रिलेटेड नहीं है डायरेक्टली, उसको डिस्कस करें ताकि बच्चों को समझ आए कि ये कौन है, ये क्या है, लिखने वाला है, उसने क्या बनाया, टाइटल कैसा दिख रहा है। सेकंड पॉइंट आता है कि बच्चों की जॉइंट अटेंशन को कैसे कैच किया जाए। उसका बेहतरीन तरीका ही पैराटेक्सिंग है। आ, अब टीचर्स ने क्या किया इस आर्टिकल में जो लिखा हुआ है, जिनके उन्होंने ऑब्जर्व किया है, स्टडी किया, हम उसको डायरेक्ट देख लेते हैं। Before the app is access the teacher establish a common beginning point, जिसके अंदर तमाम बच्चों से उन्होंने कुछ सवालात किए जिससे बच्चों की अटेंशन टीचर की तरफ आ गई और कुछ सवालात इस किस्म के कॉमन थे कि तमाम बच्चों ने किताब की उस एस्पेक्ट को देखा जिसके बारे में सवाल किए गए थे। इसका मेन फोकस क्या था कि बच्चों की अटेंशन को टाइटल और कवर पेज की तरफ जो है फोकस किया जाए और उनको बताया जाए कि जनाब बुक रीडिंग स्टार्ट होने वाली है, कहानी स्टार्ट होने वाली है, उससे पहले आप रेडी हो जाएं। और सबसे पहले हम टाइटल देखते हैं और उसको स्टडी करते हैं। टाइटल को दिखाते हुए टीचर ने कुछ बड़े इंटरेस्टिंग क्वेश्चन किए, आ, क्योंकि मेन कैरेक्टर जो था वो पहले ही आप जानते हैं कि पता चल गया था कि वो मोमिन है और दूसरा एक और मेन कैरेक्टर है। तो आ, टीचर ने सवाल किया कि इसके अंदर मोमिन कौन है और पॉइंट आउट किया कि आप देखें टाइटल में तस्वीरें बनी हुई हैं तीन लोगों की, what do you think which one of a main character. So एक बच्चे ने जवाब दिया द वाइट वन। फिर उससे सवाल किया कि क्या आप जानते हैं कि आ, इसके अंदर अगर ये मोमिन नहीं तो दूसरा कौन है और ये जो उसके साथ दूसरा खड़ा है ये कौन है। तो बच्चे ने बताया कि ये उसका दोस्त हो सकता है। अब सवाल ये पैदा हुआ कि क्या ये आपस में फ्रेंड्स हैं जो टाइटल पेज पे बने और ये कहानी किसी फ्रेंड्स के बारे में है, क्या ख्याल है आपका? बच्चों ने किसी ने कहा यस, किसी ने कहा नहीं ये दोस्त नहीं दिखते, और किसी ने कहा कि हमें नहीं पता, जब तक कहानी नहीं पढ़ेंगे हमें अंदाज़ा नहीं होगा। पर कहानी के इलस्ट्रेशंस देख के अंदाज़ा करने की कोशिश की कि ये जो मेन कैरेक्टर बने हैं ये आपस में एक दूसरे को कैसे देख रहे हैं, कैसे खड़े हुए हैं, क्या ये फ्रेंडली हैं या अनफ्रेंडली हैं। आ, इस छोटे से सीन के बाद आ, एक स्टेज सेट हो गया जिसके ऊपर बच्चे बिल्कुल अटेंटिव थे और उन्हें पता चल गया कि कौन से कैरेक्टर वो कहानी में देखने जा रहे हैं।
टीचर ने डेफिनेटली बहुत ही बेहतरीन तरीके से कहानी को पढ़ी होगी और प्रिपेयर करके पढ़ा होगा और बच्चों को अलाउ किया कि वो बीच में सवालात कर सकें और ऐप को देख सकें और जो उसके अंदर फ़ीचर्स हैं जो कहानी को समझने के लिए ज़रूरी हैं उन फ़ीचर्स को एक्सप्लोर कर सकें। आ, टीचर ने एक और बहुत अच्छी स्ट्रैटेजीज़ के अंदर अपनाई थी, वो ये अपनाई थी कि क्योंकि आपको पता है कि छः बच्चे उनके सामने बैठे थे, उनको ऐप भी देना था, तो आ, उसके लिए टीचर ने हर बच्चे को एक डिफरेंट किस्म की काम असाइन किया था कि आप हॉट स्पॉट का यूज़ करेंगे, आप इसको इलाज करेंगे, आप इसको पास ऑन करेंगे, ताकि वो जो एक्टिविटी बुक रीडिंग की चल रही है टीचर उसे किसी तरीके से और बेहतर तरीके से मैनेज कर सके। बच्चों की प्रायर नॉलेज को टीचर ने कैसे एक्टिवेट किया पढ़ने से पहले, किताब को शुरू करने से पहले। आ, इसको मकसद क्या था? ताकि बच्चों को किताब शुरू करने से पहले ही किताब के मेन कैरेक्टर और मेन फीचर्स के बारे में अंदाज़ा हो जाए, ताकि जब वो कहानी पढ़ें तो उनको पता हो कि वो क्या पढ़ रहे हैं और उनकी अंडरस्टैंडिंग बेहतर हो। सो, इसके अंदर उन्होंने जो भी सवालात किए आप उन सवालात को देख सकते हैं जिसको मैंने अभी आपके सामने रिपीट किया। इससे अंदाज़ा हुआ कि ये बच्चे जो हैं क्या ऑलरेडी जानते हैं और क्या नहीं जानते। तो अब हमारे सामने कुछ मज़ीद सवाल आते हैं जो टीचर्स ने उनसे किए ताकि उनको अंदाज़ा हो सके कि बच्चे ऑलरेडी इन कैरेक्टर्स के बारे में कुछ और जानते हैं या नहीं जानते। तो सवाल किया कि आप क्या मोमिन से पहले इंट्रोड्यूस हैं, आपने कहानी कभी पढ़ी है? आ, एक बच्चे ने कहा कि नहीं, मैंने कभी ये कहानी नहीं पढ़ी, मैंने कभी ये कैरेक्टर नहीं पढ़ा। दूसरे बच्चे ने कहा कि मैंने इसको टीवी पे देखा। सो टीचर ने पूछा कि और कहीं देखा है, और किताब को बच्चों के आगे कर दिया, जो भी उनके पास आईपैड था या टैब मौजूद थी। बच्चों ने उसको गौर से देखा और आइडेंटिफाई किया कि जो मोमिन की पिक्चर बनी हुई है वो क्या है। उसमें उसके काले बाल थे, उन्होंने उसको टैप करके देखा, इलाज करके देखा और अंडरस्टैंड किया कि इलस्ट्रेशन में मोमिन को किस तरीके से प्रेजेंट किया गया है। अब इससे अंदाज़ा होता था कि बच्चों को टैब यूज़ करने भी आता है, उसके फ़ीचर्स को भी यूज़ करने आता है, लेकिन जो वो आपस में डिस्कशन कर रहे थे उससे बच्चों की वोकैबुलरी इन्हांसमेंट हो रही थी और वो जो एक दूसरे को सुन रहे थे कि वो क्या बता रहे हैं इस कैरेक्टर के बारे में, उससे उनकी ना सिर्फ लिसनिंग कैपेबिलिटीज़ बढ़ रही थी बल्कि उस कहानी में जो अभी उन्होंने वोकैबुलरी सीखनी थी वो वोकैबुलरी वो सुन रहे थे। और इस तमाम एक्टिविटीज़ के अंदर जो इम्पोर्टेंट फ़ीचर्स वो सुन भी रहे थे, देख भी रहे थे, याद भी कर रहे थे और समझ भी रहे थे, उसका नाम है डिजिटलाइजेशन, एनिमेशन, इस किस्म के इंटरेस्टिंग कैरेक्टर्स और, और इस किस्म की टर्मिनोलॉजीज़ जो हम टेक्नोलॉजी से रिलेट करते हैं वो भी लर्न करते जा रहे थे।